Good morning students, how are you dear. चलिए बच्चों, आज मैं आप लोगों को चैप्टर फोर यक्ष युधिष्ठिर संवाद चतुर्थ पाठ के प्रश्नों, किन किन प्रश्नों के उत्तर आपको लिखना है मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ। चतुर्थ पाठ यक्ष युधिष्ठिर संवाद, ये आपका चैप्टर हो गया बच्चों। और इसमें किन किन प्रश्नों के उत्तर आप लोगों को लिखने हैं वो ध्यान से देखिए। ये आपका शब्दार्थ है, ये शब्दार्थ आप लोगों को याद करना है। पाठ में बहुत सारे शब्दार्थ हैं और वो क्लास में आने के बाद मैं मार्क करूँगी एग्जाम के लिए कौन कौन सा, लेकिन याद तो सबको करना ही, समझना है आप लोगों को बच्चों। उसके बाद आपका है क्वेश्चन और पाठे दत्तानाम पदानाम सस्वर वाचनम कुरुत। सस्वर वाचनम मतलब गा गा करके पढ़ना है। उसके बाद प्रश्न तीन में उच्चारा उच्चारणम कुरुत, इसका उच्चारण करना है, पता ना प्रोनाउंसिएशन। अगर उच्चारण सही हो तो स्पेलिंग कभी रॉन्ग हो ही नहीं सकता। तो आप इन लोग का उच्चारण करना आप लोग सीखिएगा। और ये जो है श्लोका श्लोकांशेषु रिक्त रिक्त स्थानानि पूरयत, इसमें श्लोक में दिया हुआ है, ये वन दो वर्ड दिया हुआ है, अकॉर्डिंग टू श्लोक आप लोग लिखिएगा। केन स्विदावृत्तो, स्विदावृत्तो ढका हुआ, शोक लोक, तो ऑब्वियसली लोक होगा। तो ये दो ऑप्शन दिया हुआ है, ये आप लोग चुन करके इसमें से लिखेंगे। उसके बाद प्रश्न पाँच, प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन लिखत। ये नर किम हित्वा प्रियो भवति, किम हित्वा, ये किम प्रश्नवाचक शब्द हो गया, किम हित्वा हो जाएगा मानम हित्वा। तो क्या आपको लिखना है यहाँ पर वन वर्ड, क्योंकि उत्तर एक पदेन वन वर्ड आंसर है, यहाँ पर मानम लिखोगे। उसी तरह सारे प्रश्नों के उत्तर आप लिखेंगे। उसके बाद आपका पूर्ण वाक्य उत्तरत, कथम राष्ट्रम मृतम मन्यते, किस प्रकार का राष्ट्र मरा हुआ समझा जाता है। मैंने पहले बताया था आप लोगों को, अराजक भ्रष्टाचार युक्त राज्य। तो कथम राष्ट्रम मृतम मन्यते, अराजकम राष्ट्रम, ये कथम को आप रिप्लेस करके कीजिएगा, अराजकम राष्ट्रम मृतम मन्यते। अदक्षिण यज्ञ कथम भवति, अश्रोत्रिय यज्ञ, ये अदक्षिण यज्ञम कथम भवति, अदक्षिण यज्ञ कथम किस प्रकार है मृत भवति। उसी प्रकार आप लोगों को प्रश्नों के उत्तर लिखना। ये क ख ग हुआ। आगे देखिए, ये घ केन स्वर्गम न गच्छति, तो संगात स्वर्गम न गच्छति, लोका केन न प्रकाशते, ये आप लोग बुक से चुन करके आप लोग लिखेगा। उसके बाद रेखांकितानि पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत, अंडरलाइन वर्ड को आपको रिप्लेस करके प्रश्नवाचक।
कामम हित्वा हित्वा अर्थवान भवति, ये एस के जैसा जो है ना ये बच्चों, ये इसे मैंने भी पहले भी बताया था, इसे अवग्रह कहते हैं। अवग्रह का उच्चारण अ की तरह होता है। लोभम, ये इसके कामम हित्वा अर्थवानम भवति, आपको हो जाएगा किम हित्वा अर्थवानम भवति। लोभम हित्वा सुखी भवेत्, लोभम को आपको चेंज कर देना है, किम हित्वा सुखी भवेत्। तमसा लोक न प्रकाशते, तमसा अंधकार से, यहाँ पर जगह केन। इसी तरह से आप प्रश्नों के उत्तर लिखेगा। और उसके बाद है ये आपका प्रश्न नंबर एट, इसमें आपका कर्तृपदम और क्रियापदम चीज़। तो संज्ञा और सर्वनाम कर्तृपद करने वाला करता हो तो उसी को कर्तृपद कहा जाता है। इसे नर आपका कर्तृपद हो जाएगा, भवती क्रियापद, स कर्तृपद, त्यजति क्रियापद। ये यहाँ पर आपको बुक में ही आपको लिखना है। यहाँ पर फिर नर सोचती, ये आपको कर्तृपद यहाँ पर लिखना, कर्ता पद यहाँ पर लिखना और क्रियापद आपको यहाँ पर लिखना है। तो बच्चों ये आज का आपका होमवर्क है, इसे आप अपनी कॉपी में लिखिएगा। तब तक के लिए खुश रहिए। धन्यवाद।